हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस आए थे कि सर कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स दीजिए, सिर्फ लास्ट वीक रह गया है, अब एक हफ्ते में हमारे को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, और आपकी तरफ से कुछ टिप्स आ जाएं तो बहुत अच्छा रहेगा। तो आज मैं आप लोगों के लिए वो वीडियो लेकर के आया हूं और कुछ टिप्स दूंगा बहुत अच्छी, जिससे आपकी बहुत अच्छी एफिशिएंसी आ पाएगी। इस वीडियो को जरूर पूरा एंड तक देखना, ठीक है। Brief introduction about me, my name is Amit Khurana, I have secured AIR 94 in GATE 2020। ये मेरे क्रेडेंशियल्स हैं, आप लोग चेक कर सकते हैं। I have 12 plus teaching year experience, तो I am equally eligible to make such kind of videos, ठीक है। और I have mentored more than 50,000 students till now, ठीक है। चलो भाई स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो द वेरी फर्स्ट टिप जो मैं आपको देना चाहूंगा, जो बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन आता है कि रिवाइज ज्यादा करें या टेस्ट ज्यादा दें, तो मेरी इंक्लिनेशन टेस्ट की तरफ रहेगी। आपको टेस्ट ज़्यादा देना चाहिए, ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, क्योंकि देखो टेस्ट देने से क्या पता लगेगा, आपको बहुत सारी बातें पता लग जाएंगी। पहली चीज जो बहुत सारे स्टूडेंट्स लैग करते हैं, that is time management. Time management, ठीक है। तो आप अगर टाइम मैनेज नहीं करना आता आप लोगों को, आपको पता नहीं लगता कि कितना टाइम किस क्वेश्चन पे देना चाहिए, कैसे मल्टीपल पासेस में पेपर को अटेम्प्ट करना है एंड सो ऑन, तो वो सब कुछ आपको टेस्ट से पता लगेगा। और अगर आप ऑलरेडी बहुत सारे टेस्ट दे बैठे हैं तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप रिवीजन पे फोकस कर सकते हैं। और revision of course full length revision नहीं, मतलब इन द सेंस पूरे नोट्स खोल करके नहीं बैठने दो सौ ढाई सौ पेजेस के, आपको आपके शॉर्ट नोट्स रिवाइज करने हैं और उससे रिलेटेड फॉर्मुलेज रिवाइज करने हैं। और फॉर्मुलेज जब आप रिवाइज कर रहे हो तो एटलीस्ट थोड़े थोड़े पी वाई क्यू साथ साथ देखते जाना, ताकि आपको पता लगता रहे कि वो फॉर्मूला कैसे अप्लाई हो रहा है। नहीं तो फिर वो पढ़ा ना पढ़ा एक बराबर हो जाता है। क्वेश्चन GATE एग्जाम में मैं बार बार समझता तो ट्विस्टेड आते हैं ना, ऐसे ट्विस्ट हैं, तो उसको ट्विस्ट ओपन अप करने के लिए आपको थोड़ा सा अप्रोच आना चाहिए, तो वो आपको पी वाई क्यू से समझ में आ जाएगा। तो अगेन I am repeating, अगर आपने टेस्ट काफी सारे दे लिए हैं तो फिर और फालतू के टेस्ट दे करके इस, इस हफ्ते में कुछ नहीं मिलना, आपको रिवीजन पे बहुत ज्यादा फोकस करना चाहिए। अगर आपने टेस्ट नहीं लिखे हैं, मतलब on the on an average 8 से 10 टेस्ट आपको देने चाहिए। तो अगर आपने 8 से 10 टेस्ट दे चुके हो आप फुल लेंथ, तो आप छोड़ दो, आप टेस्ट के पीछे मत भागना, अब आप रिवीजन करो। लेकिन अगर आपने अभी तक टेस्ट प्रॉपरली नहीं दिए हैं तो मेरा कंसंट्रेशन रहेगा कि आपको टेस्ट पे फोकस करना चाहिए, रिवीजन अभी इतना मत करो, पहले टेस्ट पूरे अच्छे से दो, एटलीस्ट टाइम मैनेज करना सीखो। अगर आखिरी का आधा घंटा बच गया और उसमें तुम्हारे 10 से 12 क्वेश्चन बच गए हैं और वो तुम अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे, आप पैनिक मोड में आ रहे हो, या 15 मिनट बचे हैं लास्ट के और आपके 7-8 क्वेश्चन बचे हुए हैं, उसका फिर फायदा नहीं है भाई, है ना। पढ़ा ना पढ़ा एक बराबर हो जाएगा, क्या फायदा। आपने रिवीजन कर भी ली, सारा कुछ फॉर्मुलेज भी आते हैं, सारा पेपर आपको आता है, सब कुछ आता है, लेकिन आप टाइम ही नहीं मैनेज कर पा रहे तो फिर फायदा क्या है कि नहीं। तो 3 घंटे हैं तुम्हारे पास, उसमें मैक्सिमम आउटपुट चाहिए, तो 8 से 10 टेस्ट आपको जरूर देने हैं। तो अगर आप दे बैठे हो तो उसको मारो गोली, छोड़ो, रिवीजन करो। अगर नहीं दिए हैं तो फिर आपको टेस्ट देने चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है जी। तो आई होप क्लियर हो गया होगा सबको क्या आपको स्ट्रेटेजी इस टाइम पे फॉलो करनी चाहिए। आ रहे हैं भाई अगली स्लाइड पे, अगली टिप मैं आपको दिखाता हूँ। नेक्स्ट, अच्छा नेक्स्ट टिप है जी हमारे पास, अगर नहीं हुआ तो क्या करें।
ठीक है, तो ये भाई बहुत ऑब्वियस सी बात है, ये इसलिए मैंने लिखा ही ऐसे है ताकि आप लोगों के, देखो हिंदी में मैं आपको पढ़ाता हूँ ना तो ये एकदम माइंड में फिट होती है, तो वही चीज मैंने इसलिए क्वेश्चन इस तरीके से लिखा कि अगर नहीं हुआ तो ये सबसे ज्यादा क्वेश्चन स्टूडेंट्स को परेशान करता है। और सबसे ब-, बड़ी बात ये भी होती है, चलो उनको ये टेंशन नहीं होती कि चलो नहीं हुआ तो जो भी होगा, बट सोसाइटी का जो प्रेशर है उससे वो बहुत ज्यादा परेशान हो रहे होते हैं इस टाइम पे कि लोग क्या कहेंगे एंड सो ऑन। तो एक सिंपल डायलॉग मारूंगा, दुनिया में सबसे बड़ा रोग क्या सोचेंगे मेरे बारे में लोग, और इसका इलाज क्या है, भाड़ में जाए लोग, कोई फर्क नहीं पड़ता किसी से, सिर्फ बिलीव ऑन योरसेल्फ। अगर आपको अपने ऊपर बिलीव है ना तो कोई कुछ नहीं कर सकता भाई, सब, सब, सबका मुंह बंद हो जाएगा एक बार तुम्हारी रैंक आ गई तो, ठीक है। तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि अगर नहीं हुआ तो क्या होगा एंड सो ऑन। और ये सब थॉट्स आपको अभी अगर आ भी रहे हैं ना, देखो मैं ये नहीं कहता कि बंद हो जाएं, ऑफकोर्स आते हैं, तो आप एटलीस्ट अपने मन को इस तरीके से समझा सकते हो कि भाई तू 7 दिन रुक जा, है ना, अपने मन को समझाओ 7 डेज हैं सिर्फ, अभी अभी मैं इस बारे में नहीं सोचता, अभी मैं अपना काम करता चलता हूँ, उसके बाद देखेंगे क्या होता है और क्या नहीं होता, ठीक है। तो अभी फिलहाल 7 डेज के लिए इस तरह के, अ, थॉट्स पे पॉज लगा दीजिए और अपना चुपचाप से काम करते चलिए। एक हफ्ते में कोई कुछ नहीं उखाड़ सकता, बिलीव मी। मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली अगर आपको लगता है कि मैं ये हफ्ता बर्बाद नहीं करता, GATE 2024 के लिए तैयारी कर लेता हूँ, है ना, 2023 तो गया, तो उस, उसमें फोकस करता हूँ और अपना फ्रेश तरीके से स्टार्ट कर लेता हूँ एंड सो ऑन। नहीं बात अच्छी बात नहीं है भाई, ठीक है। तो ये मैं नहीं बता रहा, अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ भाई, प्लीज इस तरीके से मत चलना। 7 दिन है, इनको अच्छे से यूटिलाइज करो और पेपर एटलीस्ट जरूर दो। अगर तुम क्वालिफाई भी करते हो, बाकी सब कुछ मारो गोली, प्रिपेयर फॉर द वर्स्ट तो हुई, GATE 2024 तो चलो देना ही देना है, है ना, एक साल ड्रॉप लेना है या आप थर्ड ईयर में जो भी है मुझे नहीं पता, बट अगर आप सोच के बैठ चुके हो कि 2024 देना ही है, तो एटलीस्ट अगर तुमने 2023 क्वालिफाई भी कर लिया ना, तो तुम्हारा कॉन्फिडेंस अगर यहाँ है ना तो वो यहाँ आ जाएगा, बूस्टअप हो जाओगे बहुत ज्यादा। और अगर, अगर तीस, 30 नंबर भी आ गए तो भी अच्छा बात है, 40 नंबर तक आ गए फिर तो तुम समझ लो कि अगली बारी तुम क्या बोलते हो, मैं तुम्हारे लिए गारंटी लेता हूँ GATE 2024 में फोड़ के आओगे और बहुत बढ़िया काम करके आओगे, क्योंकि एक बैकअप तुम्हारे पास होगा कि 40 नंबर तक तो मेरे आ ही रहे हैं ना, 40 से 45 आ रहे हैं, एनआईटी तो किसी ने नहीं छीना, किसी ना किसी एनआईटी में तो बैठा ही होगा अगले साल भी। एक बैकअप अब जब किसी इंसान के पास होता है ना तो फिर वो बहुत ज्यादा काम कर पाता है अच्छे से। तो इसलिए मेरी सजेशन ये रहेगी कि 7 दिन है तुम्हारे पास, इसको खूब अच्छे से यूटिलाइज करो और एटलीस्ट क्वालिफाई करके आओ, या 30 नंबर या 40 नंबर जितने भी तुम्हारे, जो भी तुम्हारे को लग रहा है, जहां पे तुम्हारी औकात है, जहां पे तुम हो इस वक्त मुझे नहीं पता, बट एटलीस्ट करके आओ, छोड़ो मत इसको, है ना। तो इसलिए मैं बोलूंगा प्लीज अगर नहीं हुआ तो ये क्या होगा क्या नहीं होगा, फालतू की बातें हैं, इस हफ्ता इसको पॉज लगा दो और अपना चुपचाप से काम करते चलो। आई होप क्लियर हो गया होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। आ रहे हैं भाई अगली स्लाइड पे। Do not skip lollipop questions. इसलिए मैंने बोला था कि क्वेश्चंस पे बहुत ज्यादा इस टाइम पे फोकस करो। बहुत कुछ कुछ क्वेश्चंस बहुत इजी होते हैं, फॉर्मूला बेस्ड होते हैं, ठीक है। अब एक एक सब्जेक्ट का मैं एग्जांपल ले सकता हूं, बट ऑफ कोर्स उससे फिर वही बात है, वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, तो मैं इस वीडियो को इतना ज्यादा लंबा नहीं खींचना चाहता। ओके, मैं आपसे सिंपल बात कर लेता हूं। आपको क्या करना चाहिए, जैसे देखो कुछ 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 टॉपिक्स ऐसे होते हैं, जैसे सबसे पहला सीएन है ना, कंप्यूटर नेटवर्क्स में जैसे आ जाता है मिनिमम फ्रेम साइज का क्वेश्चन आ जाता है, है ना, minimum frame size in C S M S C D.
ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन आ जाते हैं। तो उसमें क्या करना होता है भाई, आ, आपको पता होगा कि बैंडविड्थ ले लेना है आपको, है ना, और प्रोपेगेशन डिले से उसको मल्टीप्लाई करा देना है। तो बस वो जो जमा घटा वाले सिंपल सिंपल फॉर्मुलेज हैं, जो सिंपल सिंपल चीजें हैं, अगर उसके क्वेश्चन तुमसे अटेम्प्ट नहीं होते तो इससे बुरी बात क्या होगी, मुझे ये समझाओ। बहुत सारे स्टूडेंट्स उसको अटेम्प्ट करके आएंगे, तुम नहीं करके तो उससे क्या फायदा? बात समझ रहे हो? थोड़ा सा कोशिश करो समझने की मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। GATE एग्जाम में ये मैटर नहीं करता तुमने क्या पढ़ा है, मैटर ये करता है दूसरा क्या पढ़ के आया है। तो अगर दूसरा बच्चा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ रहा है ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन और तुमसे अटेम्प्ट नहीं हो तो महाबकवास बात हो जाएगी ये, ठीक है। तो प्लीज मेरी सजेशन है इस पे फोकस जरूर करो। और सीएन के लिए वैसे मैंने आपको बता देता हूँ, एक क्लास मैंने रखी है दो फरवरी को, हमारा एक सेकंड ऑफ फेब को मोस्ट प्रोबेबली एक मैं मैराथन session लूंगा, उसमें सारे पीवाईक्यूज और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें सारी कवर अप कराऊंगा, ठीक है। तो उसको आप अटेंड कर सकते हो, उसमें आपको ये सब चीजें मैं बताता चला जाऊंगा। लॉलीपॉप चीजें जो बेसिक चीजें हैं उनको क्यों छोड़ के आना है भाई, ठीक है। पेजिंग का कोई न्यूमेरिकल आ रहा है सिंपल सा, उसमें पूछ रहे हैं number of entries page map table में कितनी होंगी। अरे सिंपल सी तो बात है, नंबर ऑफ एंट्रीज आप कैसे निकालते हो, process size upon page size करो, उससे पता लग जाएगा कि कितने पेजेस होंगे, जितने पेजेस होंगे उतने हमारे पास नंबर ऑफ एंट्रीज होंगी, है ना। तो ये इतने सिंपल सिंपल जो जमा घटा डिवाइड करना है, प्लस करना है, माइनस करना है, अगर ये सब चीजें भी थोड़ी थोड़ी बेसिक बेसिक भी नहीं पढ़ रखी तो फिर फायदा क्या तुम्हारा GATE एग्जाम देने का, क्या फायदा फिर, समझ रहे हो। तो ये जो लॉलीपॉप क्वेश्चन है इनको मत छोड़ो। और ये कहां से पता लगेंगे, ये आपको पता लगेंगे भाई पीवाईक्यू से, जो आप प्रीवियस ईयर पेपर्स देख सकते हैं, और जो आप टेस्ट दे रहे हैं ना उनसे पता लगेगा। जो आप फुल लेंथ टेस्ट देते हो उसमें लॉलीपॉप लॉलीपॉप क्वेश्चन भी होता है। ऐसे थोड़ी होता है कि जो पैंसठ के पैंसठ क्वेश्चन सारे सारे मुश्किल हैं, कुछ कुछ तो सीधे सीधे क्वेश्चन भी होंगे। तो सब्जेक्ट मत देखो कि ये सब्जेक्ट मैंने छोड़ रखा है, मैं इसका क्वेश्चन नहीं करना चाहता आंसर, नहीं, टॉपिक देखो, टॉपिक क्या है, टॉपिक आसान है ना, उसको जरूर देना है, बस ऐसे समझ लो, ठीक है। तो सिंपल सिंपल जो चीजें हैं, जो बेसिक बेसिक चीजें हैं, एटलीस्ट उनको मत छोड़ के जाओ। उनके एक एक नंबर के क्वेश्चंस आते हैं और वो अगर तुम गलत करके आओगे तो तुमसे ज्यादा मेरे को दुख होगा, है ना। तो और ये वीडियो देखा तुमने और उसके बाद भी नहीं करके आए तो फिर बात अच्छी नहीं होगी। तो आप समझ लो इस चीज को, इस तरीके के क्वेश्चंस आपको नहीं छोड़ने, इसलिए मैंने बोला लॉलीपॉप क्वेश्चंस को मत छोड़ो। और एक बात बड़ी ब्यूटीफुल आपको समझा देता हूं, ये जो अभी हमारा ट्वेंटी नाइन्थ को फुल लेंथ टेस्ट होगा, आप उसको जरूर दे सकते हो, A M T all India mock test होगा। इसको अगर आप दोगे तो आपको काफी सारे पता लग जाएगा किस तरीके के लॉलीपॉप क्वेश्चंस आते हैं हैंड्स ऑन। अगर आप ये देना चाहते हो इसके लिए कोई पैसा नहीं ले रहे हम लोग, आप लोग कोड लगा सकते हो खुराना सर, इससे ये अनलॉक हो जाएगा और आप फ्री ऑफ कॉस्ट ये टेस्ट दे पाओगे। और अगर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के लिए भी तैयारी कर रहे हो तो भी अच्छी बात है, अभी हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप तक आपको मिल सकती है अगर आपकी रैंक वन टू टेन में आती है हैंड्स ऑन, ये आप चेक कर लेना भाई। तो टेस्ट देने का फायदा फायदा कोई नुकसान तो है नहीं। सुबह साढ़े नौ से साढ़े बारह पेपर होगा, तो एक बार दे करके देख लो, पता लग जाएगा क्या है, है ना। आपको एटलीस्ट आपका सीन क्लियर हो जाएगा, आप कहाँ स्टैंड करते हो, GATE का लेवल क्या है, है ना, टाइम कैसे मैनेज करना है, बहुत कुछ पता लग जाएगा। तो अगर आपने टेस्ट में टेस्ट सीरीज में एनरोल करवा रखा है अच्छी बात है, नहीं करा रखा तो एटलीस्ट एक बार ये टेस्ट दे लो। और अगर एनरोल करवा भी रखा है कहीं पे भी तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, एक टेस्ट ही तो है, उससे आपको पता तो लग जाएगा क्या कुछ है।
ठीक है, तो लॉलीपॉप क्वेश्चंस का आइडिया आपको इससे पता लग जाएगा भाई, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपको टेस्ट जरूर देना चाहिए, ठीक है, ओके जी। अच्छा, और अगर आप मेरे, मेरे से गाइडेड प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो अभी थर्टी परसेंट ऑफ चल रहा है और ट्वेंटी एट्थ ऑफ जैन ये हमारी लास्ट डेट है, आज, आज ट्वेंटी एट्थ ही है, so this is the last date. आज बारह बजे के बाद ये ऑफर बंद हो जाएगा। तो अगर आप एनरोल कराना चाहते हो, आप सीरियस हो, आपको लगता है कि एक साल के अंदर मुझे रैंक लानी लानी है बाय हुक और बाय क्रुक, तो आपको एनरोल करवा लेना चाहिए। अगर आपने एनरोल करवाया तो उसके बाद फिर हम, हमारी जिम्मेवारी हो जाएगी, मेरी जिम्मेवारी हो जाएगी, और जो एक्सपीरियंस टीचर्स हमारे साथ पढ़ाते हैं, हमारी पूरी टीम है, उनकी जिम्मेवारी होगी आपकी रैंक लाना, आपकी टेंशन खत्म है। फिर जैसे हम लोग पढ़ाएंगे चुपचाप से वैसे पढ़ते जाना है, आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है, कोई थिंकिंग नहीं, कोई कुछ नहीं, आपकी रैंक बड़े आराम से आ जाएगी, ठीक है जी। नहीं तो अगर आप देखो, मैं ये नहीं कहता यूट्यूब से रैंक नहीं आएगी, आप फ्री ऑफ फ्री रिसोर्सेज बहुत सारे हैं दुनिया जहान के हैं यूट्यूब पे, आप उनसे पढ़ सकते हो, but the only thing is आपको एफर्ट डबल ट्रिपल करना पड़ेगा, क्योंकि पहले आपको सारी खुद से सोचना पड़ेगा कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, एक लाख एक चैनल है, एक लाख एक चीजें हैं, और कहाँ से अच्छा मिलेगा कहाँ से नहीं मिलेगा एंड सो ऑन। यूट्यूब पे तो कोई भी टीचर आके पढ़ा देगा भाई, वो एक्सपीरियंस हो ना हो, उसको आता हो ना आता हो, गलत भी पढ़ा देगा, पता नहीं, कुछ नहीं पता क्या है क्या नहीं, कोई क्रेडेंशियल थोड़ी चेक हो रहे हैं कि आप पढ़े भाई पढ़े लिखे हो, रैंक अच्छी है तो ही आप पढ़ा सकते हो। यूट्यूब पे तो ऐसा है नहीं, कोई भी चैनल बनाएगा कुछ भी कर देगा, ठीक है। तो फिर वही बात है, आप I think समझ पा रहे होगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो मतलब यूट्यूब के जो कंटेंट्स हैं तो उस पर हम लोग इतना ज्यादा रिलाई नहीं कर सकते। अ-, अगर आप करते भी हो तो एटलीस्ट जो भी टीचर को आप फॉलो कर रहे हो उसके क्रेडेंशियल्स एक बार देख लेना, वो रैंकर है नहीं है, उसको कितना एक्सपीरियंस है, किस तरीके से टीच कर रहा है। ऐसे नहीं होना चाहिए, धोखा नहीं होना चाहिए कि कल को कोई भी ऐसा, ऐसा टीचर से आप पढ़ रहे हो जिसकी ना तो रैंक है ना ही कोई एक्सपीरियंस है और कुछ भी गलत पढ़ा रहा है और आप उसे पढ़ते चले जा रहे हो, उसने सब्जेक्ट पढ़ा दिया, आपने पढ़ लिया और फिर क्वेश्चन करे, क्वेश्चन हो ही नहीं, टाइम वेस्ट हो गया एंड सो ऑन। तो ये सब के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। तो I hope आप समझ पा रहे होगे, है ना। तो गाइडेड प्रिपरेशन अगर करना चाहते हो तो आप ये कोड भी लगा सकते हो खुराना सर, इसको लगाने से आपको टेन परसेंट ऑफ भी मिलेगा और मेरी पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी। तो अगर आप चाहते हो एनरोल करवाना तो मेरे हिसाब से आपको देर नहीं करनी चाहिए, आज लास्ट डे है भाई, बारह बजे तक का टाइम है, एनरोल करवा लो और अपना टेंशन फ्री होकर के बैठ जाओ। उसके बाद फिर हमारी टेंशन है, आपकी टेंशन खत्म है, ठीक है। रैंक लाना, सब कुछ करना, वो हमारी जिम्मेवारी होगी, आपसे हम कैसे मेहनत करवाएंगे एंड सो ऑन, ठीक है जी। चलिए ठीक है जी, ओके जी। तो उड़ा-, उड़ान बैच जनवरी अट्ठाईस से आज से स्टार्ट हो रहा है। ओरिएंटेशन session मैं बारह बजे लूंगा, बैच सी है ये, बैच बी मैंने स्टार्ट किया था, उसमें डिस्क्रीट मैथमेटिक्स हमने स्टार्ट की थी, ठीक है। तो धीरे धीरे हमारे बैचेस आते रहेंगे और उसमें मैंने नया नया सब्जेक्ट पिक करता चला जाऊंगा धीरे धीरे, ठीक है जी। ओके, एनरोल करवाना है आप कोड लगा सकते हो, यही मैंने आपको बता दिया, खुराना सर, ठीक है जी। ओके, बुनियाद बैच ट्वेंटी, जनवरी अट्ठाईस से स्टार्ट हो रहा है, है ना। और general aptitude Aman Raj sir start करेंगे रात को आठ बजे से, ओके। और ओरिएंटेशन session मैं ले रहा हूँ बारह बजे से, आज स्टार्ट हो जाएगा ये, ठीक है जी। बैच सी है ये, बुनियाद बैच फॉर ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव। और डिस्क्रीट मैथमेटिक्स तो मेरी इसमें चली रही है सुबह साढ़े आठ से साढ़े दस बजे, आप चाहो तो एनरोल करा सकते हो। और सबसे बढ़िया बात यह है कि समझ लो आपका सिलेबस तो कंप्लीट हो ही रखा है, तो आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि सर सिलेबस कब होगा एंड सो ऑन, सारा syllabus you can say completed है। अगर आप बैच में एनरोल करवाते हो, आप फी पे करते हो, तो फी पे करते ही ये जो भी आपके पास फीस, ये सब स्ट्रक्चर गिवन है थर्टी परसेंट ऑफ के साथ जो भी आपको देना है, अगर आप ये सब करते हैं तो सारे की सारी क्लासेस आपके लिए अनलॉक हो जाएंगी। जो भी पुराने फैकल्टीज ने जो भी कुछ पढ़ा रखा है, जो भी आपको अच्छा लगता है आप वो देख सकते हो। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली आज से ही अगर आपने फीस भरी है तो आज से आपका सिलेबस ऑलरेडी कंप्लीटेड है पूरा। और लाइव पढ़ना है तो लाइव तो हमारी क्लासेस चलती रहेंगी, उसकी तो आपको टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है जी। तो लाइव प्लस रिकॉर्डेड दोनों चीजें आपको मिल रही हैं, तो मेरे हिसाब से आपको करा लेना चाहिए, बाकी आपकी मर्जी, ठीक है जी, ओके। और ये आप क्रेडेंशियल्स देख सकते हैं इस स्लाइड के। और अगर आप रुद्रा सीएस क्लासेस लेना चाहते हो, प्योर इंग्लिश की क्लासेस हैं, रिकॉर्डेड सेशंस हैं, ये लाइव नहीं चलेंगे इसमें। थर्टी मंथ्स की Subscription आपको फोर टाइम्स एट की पड़ रही है, फिफ्टीन मंथ्स की सेवन सेवन डबल वन जीरो में पड़ रही है। तो अगर आप ये लेना चाहते हो तो ये भी ले सकते हो। कोड इसमें भी आपको ये लगाना है खुराना सर, और इस इसमें भी अगर आप एनरोल कराओगे तो आपको मेरी पर्सनल गाइडेंस मिल सकती है, ठीक है जी। चलिए ठीक है जी, तो I hope clear हो गया होगा सबको। हाँ अच्छा, एक दो बातें और है मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ। हाँ, फिक्स योर शेड्यूल, शेड्यूल को आपको फिक्स करके चलना पड़ेगा फिर, है ना। जैसे साढ़े नौ से साढ़े नौ से साढ़े बारह आपका पेपर है ना सुबह का, तो अगर आप रात को जागने वाले आदमी हो, रात को बहुत ज्यादा एक्टिव रहते हो, तो आपको ये ध्यान रखना है भाई अब दिन का काम करना शुरू करना पड़ेगा। लास्ट वीक है, सिर्फ सेवन डेज है आपके पास, तो सेवन डेज में काम अच्छे से करो। और ये तीन घंटे के अंदर ये जो आपको पेपर करना है इस टाइम पे आपको हाइपर एक्टिव रहना है। तो हाइपर एक्टिव रहना है तो आपको रात को टाइम से सोना पड़ेगा। तो जो भी लोग दो बजे, तीन बजे, चार बजे रात को सोते हैं, है ना, रात भर पढ़ते हैं, सुबह सोते हैं, तो उनको थोड़ा सा शेड्यूल इस टाइम पे आप चेंज कर लेना चाहिए। लास्ट वीक है, अपनी स्लीप साइकिल को ठीक करो। अच्छे से बोलूँ तो अपनी स्लीप साइकिल को ठीक करो, क्योंकि मैं नहीं चाहता आप साढ़े नौ बजे पेपर में बैठे और आपको नींद आ रही हो। सिंपल बात है भाई, है ना। तो I hope clear हो रहा होगा सब लोगों को। तो प्लीज ध्यान रखना भाई, अपना शेड्यूल एकदम फिक्स करके चलो, ठीक है जी। और डू नॉट क्विट, इस टाइम पे क्विट मत करना भाई प्लीज। मैंने आपको अभी बताया था भाई एक हफ्ता बचा है, एक हफ्ते में तुम कुछ नहीं उखाड़ सकते। मत सोचना कि GATE 2024 के लिए तैयारी करते हैं, 2023 को मारो गोली, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। मैंने भी आपको बताया था अगर आप क्वालिफाई भी करेंगे तो भी आपको कॉन्फिडेंस बूस्टअप है, और अगर आप चालीस नंबर तक भी ले आते तो भी आपको कॉन्फिडेंस काफी हद तक बूस्टअप हो जाएगा, एक बैकअप तो मिलेगा। एनआईटी तो किसी ने नहीं छीना वर्स्ट केस में, तो एटलीस्ट इस तरीके से काम करो, ठीक है। एक हफ्ते में कोई आंधी तूफान नहीं आ जाता। GATE 2024 के लिए अगर आप प्रिपेयर करो तो एक हफ्ते में आपको क्या लगता है कि मैं सब्जेक्ट खत्म कर दूंगा, चार पांच सब्जेक्ट निपटा दूंगा, उसके पीवाई क्यूज निपटा दूंगा, क्या क्या कर लोगे एक हफ्ते में? कुछ नहीं होने वाला। बेटर है चुपचाप से अपना शांति से बैठ के तैयारी करो, एक हफ्ते में अपना जो भी कुछ करना है करो। ब्रेन आपका बोलेगा क्विट मार भाई, छोड़ना, दो हज़ार चौबीस के लिए तैयारी करेंगे, ऐसा नहीं, ठीक है। चलो I hope समझ गए होंगे आप लोग। और जितने ये देखो, मैं इसलिए हिंदी में लिखता हूँ ताकि आपके माइंड में चीजें फिट रहें, बिजी रहो। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो जितना बिजी रहेगा ना वो उतना बढ़िया काम करेगा, और फालतू के जो थॉट्स आते हैं दिमाग में वो आने आपके बंद हो जाएंगे, ठीक है जी। तो जितना हो सके बिजी रहो, और बिजी रहना है तो हमारी क्लासेस चल रही हैं, आप उनको अटेंड कर लो, है ना। रिवीजन करनी है आप रिवीजन करो, टेस्ट देना है टेस्ट दो, जो भी काम करना है बस कुछ भी करो, जैसे भी करके अपने आप को बिजी रखो, खाली मत बैठना। खाली दिमाग शैतान का घर, सीधी सी बात है भाई। इस टाइम पे फिर आपको उल्टे सीधे थॉट्स आएंगे और आप परेशान हो जाओगे, ठीक है जी। तो वो आपकी इच्छा है, आपकी प्लानिंग है, प्रॉपर डे वाइज प्लान करो, पूरे हफ्ते को प्लान करो और उसको अच्छे से एग्जीक्यूट करने की कोशिश करो। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा मैंने क्या समझाया आप लोगों को। अगर ये टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छी लगी प्लीज वीडियोस को लाइक करना, चैनल को Subscribe करना मत भूलना, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना इस वीडियो को। ये वीडियो बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए गेम चेंजर बन सकता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये लाइफ चेंज कर सकता है। तो ये एक हफ्ता आपके, आपको ये, ये देखो, अ, अगर आप इस तरफ हो तो आप इस तरफ आ सकते हो। You can be on the other side of the river, ये अगर आपने एक हफ्ता ढंग से बिताया तो। Other side of the river मतलब you are qualified या फिर अच्छे रैंक आ रही है या अच्छे मार्क्स आ रहे हैं एंड सो ऑन, तो एक बैकअप आपके पास बड़ा अच्छा सॉलिड रेडी हो जाएगा। तो आई होप मैं आपको काफ़ी हद तक कन्विंस कर पाया हूँगा कि आपको क्विट नहीं करना। जो भी मैंने आपको टिप्स, टिप्स एंड ट्रिक्स दी हैं, I hope I am able to convey जो मैं आपको बोलना चाह रहा था आपको सबको समझ में आया होगा। Thank you so much, bye bye.